अब कभी नई छूटेंगे आपके फेवरेट इवी शोज Z5 के सार बिलकुल फ्री मुझसे बे इंतहा मोहुपत करते हैं मेरा दिल जल रहा था जब तुम हैदर की बीवी होने पर फक्र महसूस कर रही थी मैं किसी की गुलाम नहीं मैं हैदर की बीवी हूँ मेरा खून खौल रहा था जब तुम हैदर से लिपट रही थी रुआद रिर्वान मेरी कमर चुप चुप बिलकुल तुम्हारे सीने में दिल है या नहीं गजल मुहबबत होने का दावा तुम मेरे साथ करती हो और प्यारो सहेदर भी लुटाती मिलती हो मैं तुम्हे धक्का नहीं देना चाहता था गजल मगर क्या करो तुमने तर्द ही मुझे ऐसा दिया मुम तो करता है कि दुनिया में आग लगा दू लिगन पर नहीं लगा सकता क्यों चुकि इस दुनिया में तुम रहती हो क्यो जूट पुला मुझसे कसा क्यो बोला कि तुम हैदर से महबबत नहीं करती तुम्हारी असली महबबत मैं हूँ साच क्या है गजल जो तुम हैदर के साथ आटा करी ती वो क्या तुमने उसे बाते की थी वो बोलो साच क्या है रोण पागल हो गया तुम हाँ मैं हादर से प्यार चीट तुम ऐसे सोच में कैसे सकते हो वो हैदर जिससे तुमें केड़नाब किया उससे जबरदस्ती निकाह किया जो मुझे पैरों की धूल समझता है मैं उससे महबबत करूगी तो तुम उससे महबबत का इजहार क्यों गरवा नहीं दे बताओ ताकि दूआ तडपे रुहान जब दूआ तडपती है तो हैदर भी तडपता है ऐसे ही क्यों आ गए अब जाएए यहां से अगर हफीज भाई ने आपको देख लिया तो फिर से पीटना चालो कर देंगे डरता नहीं हूं न उससे अरे तो आप उनसे डरी है मुझे ना बिल्कुल अच्छा नहीं लगता जब आपको घसीट-घसीट के मारते हैं वह पिछली बार जब उन्होंने आपको धोया था तब आपना एकदम पिछकेवे खजूर जैसे हो गए थे मुझे ना सच में यह सब देखके रोना आता है अगर आप ऐसे ही मेरी फिगर करती रहोगी तो मैं फरोग यहां पिटने के लिए अर वैसे आज एक तम आखरी लगते हैं आखरी? क्या? मेरा मतलब के मैं इस काम के लिए आया था वह हो गया मैं चलता है कौन सा काम? आपके दिदार करने का काम बहुत दिनों से मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूँ क्या कहना चाहते है हाई अब इतने प्यार से बोलोगी तो मैं क्या ही बताओं अब आप बताओगे नहीं तो पता कैसे चलेगा You are right अब दिल की बात रभा पे लेके आने ही पड़ेगी मैं आपसे दोस्ती करना चाहता हूँ दोस्ती? दोस्ती क्यों करनी है? मेरी पास अल्रेडी एक दोस्त है मेरी काईनार तो मुझे भी बना लीजे न? और तुमको क्या लगता के मैं उस भुनेवे पापड से मार खाने के बाद भी यहां क्यों आता हूँ गदल से मिलने तो किससे मिलने आते हैं? मैं सिर्फ और सिर्फ आपके जहरे के बिदार करने हाता हूँ कितनी प्यारी लग रही हूँ तुम खाय कैसे फुदक फुदक के शर्मा शर्मा के भाग रही तेरा काम हो गया रह जा फिलहाल रुहान से पूछे कि वो इतने वक्त तक कहा था किस हाल में था और यहाल कैसे हुआ उसका बड़ी में मैं आराम करना जाता हूँ को समय के लिए प्लीज प्लीज आब मुझे आराम करने दीजे अब सब को बता दो कि किस की वज़े से तुमें इतना दुख सहना पड़ा दुख और दुख के हैसास का मुझे नहीं होता जो मैं सोच रही हूँ वो सचना हूँ मेरे मौला रहान कसर के साथ केसे मिलावा हो सकता है नहीं रहान कसर परसे केसे बरोजा कर सकता है नहीं, नहीं, नहीं अगर कर लिया हो कर तो क्या कर, किस से पूझे कुछ समेश नहीं हरे क्या हैदर ही मेरी मदद कर सकते है बड़ी से बड़ी मुश्किल हैदर से बात करके सुलच जाती है इन से बात करके यह उजब में सलच जाएगी नहीं, क्या करने जा रही थी मैं बड़ी मुद्द के बाद रोहान और हैदर के बीच दूरी खत्म हुई है अगर मैंने यह बात निकाली तो दोनों में फिर दूरियां बढ़ जाएंगी दूआ क्या हुआ दूआ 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 क्या हुआ पेटा सब ठीक तो है तुम इतनी दात को भटक क्यो रही हो यहां पे और यह क्या है अपनी आखे देखिया तुमने इतनी लाल है पेटा काले दायरे पढ़ जाएंगे आखों के नीचे तुम सोई क्यों नहीं अब तक वो मैं क्या हुआ दूआ पिटा तुम इतनी परेशान क्यो हो रुहान क्या में वो रुहान रुहान क्या हुआ रुहान को रुहान कितना बदला बदला सा हो गया ना वो पता नी सोया हो गाया नही वो दुआ तुम भी ना उसकी फिक्र छोड़ना हो तो घोड़े बेच के सो रहा होगा तू मुझे बता तू क्यों परेशान है नहीं मैं मैं बिल्कु ठीक हूँ सो नहीं जा रही थी देखा हैदर को ठंड लग रही है तो कंबल उड़ा रही थी आप जाए आप अराम कीजे मैं तीक हूँ अल्ला तुम्हें हाँ वेशा खुश रखे